क्या आप जानते हैं कि आपकी प्रार्थना क्यों नहीं सुनी जा रही है? आपके तमाम कोशिशों के बावजूद भी आपकी प्रार्थना नहीं सुनी जाती और आप देखते हैं कि आप बहुत उपवास कर रहे हैं, बहुत चर्च जाते हैं, आराधना स्तुति करते हैं, मसीह सम्मेलनों में अपने आप को शामिल करते हैं, धर्म के काम करते हैं, फिर भी आप देखते हैं आपकी प्रार्थना नहीं सुनी जाती। आपके प्रार्थना से कोई छुटकारा नहीं होता, आपके प्रार्थना के द्वारा कोई चंगाई नहीं होता, आपके जीवन में आशीष नहीं है, तरक्की नहीं है, उन्नति नहीं है। क्या आप जानना चाहते हैं कि ऐसा क्यों होता है? क्यों एक मसीह जीवन पिछड़ जाता है और वह आशीष नहीं पाता और देखने में यह आता है कि उसकी प्रार्थना सुनी ही नहीं जाती? तब वो ताज्जुब करता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि मैं तो प्रभु में हूँ, हम तो प्रभु में हैं, फिर भी हमारी प्रार्थना सुनी नहीं जाती, हमारे बंधन टूटते नहीं हैं, हमें छुटकारा नहीं मिलता, हमें चंगाई नहीं मिलता। क्या वाकई ऐसी कोई बात है? क्या ऐसी कोई गुप्त बात है हमारे जीवन में जो हम नहीं जानते? यदि आप जानना चाहते हैं तो आप मेरे साथ बने रहिए। यशायाह उनसठ का एक से पढ़ेंगे। लिखा है, न वह ऐसा बहिरा हो गया है कि सुन न सके, परंतु तुम्हारे अधर्म के कामों ने तुमको तुम्हारे परमेश्वर से अलग कर दिया है और तुम्हारे पापों के कारण उसका मुंह तुमसे ऐसा छिपा है कि वह नहीं सुनता। फिर नीचे आ जाएंगे। लिखा, वे बुराई करने को दौड़ते हैं और निर्दोष की हत्या करने को तत्पर रहते हैं। उनकी युक्तियां व्यर्थ हैं, उजाड़ और विनाश ही उनके मार्ग में है। शांति का मार्ग वे जानते ही नहीं और न उनके व्यवहार में न्याय है। उनके पथ टेढ़े हैं, जो कोई उन पर चले वह शांति न पाएगा। जी हाँ, परमेश्वर का वचन बताता है कि यदि मनुष्य का जीवन पाप में, गुनाह में या गुप्त कामों में जो कि परमेश्वर के निकट भली नहीं है, तो फिर वह आपकी प्रार्थना नहीं सुनेगा। आज हमें अपने आप को जांचने और देखने की जरूरत है, सिर से पांव तक कि क्या हम वाकई प्रभु के लोग हैं? क्या वाकई हमारे जीवन में गुप्त बातें नहीं हैं? क्या कोई गुप्त पाप हमारे जीवन में राज कर रहा है? यदि कोई गुप्त पाप है तो आज आंसू बहा लेने का, पश्चाताप कर लेने का दिन है, क्योंकि दिन बुरे हैं और वक्त अनमोल है। परमेश्वर का वचन हमें सिखाता है कि जब हम पाप गुनाह में, व्यभिचार में जीवन को बिताते हैं, तब वो हमारी नहीं सुनता। वो इसलिए कि प्रभु यीशु मसीह एक पवित्र पिता परमेश्वर है। हालेलुया।
वह गम में ज्योति में रहता है और मनुष्य उसे देख नहीं सकता। इसीलिए जिस किसी को भी आशीष पाना है, चंगाई पाना है, छुटकारा पाना, उद्धार पाना है, तो पवित्रता का जीवन बिताना भी जरूरी है। हालेलुया। हम पढ़ेंगे याकूब का चार, उसका तीन और चार। तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो, ताकि अपने भोग विलास में उड़ा दो। हे व्यभिचारिणियों, क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करनी परमेश्वर से बैर करना है? अतः जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वह अपने आप को परमेश्वर का बैरी बनाता है। आमीन। आइए हम प्रार्थना करें। धन्यवाद पिता परमेश्वर, अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर, आपका धन्यवाद करते हैं इन वचनों के लिए जो आपने हमें दिया है प्रभु। जबकि हम ये वचन सुन रहे हैं प्रभु यीशु मसीह, हालेलुया पिता प्रभु हमें शक्ति दीजिए, सामर्थ्य दीजिए, अकल बुद्धि ज्ञान से भरिए, अपनी आत्मा से भरिए, पवित्र आत्मा से भरिए प्रभु, कि हम एक ऐसा जीवन बिताएँ जो आपको पिता पसंद हो। हालेलुया, जो आपको पसंद हो प्रभु यीशु मसीह। हालेलुया। एक ऐसा जीवन जिसमें पाप गुनाह ना पाया जाता हो, छल कपट चतुराई बुराई ना पाया जाता हो प्रभु, एक साफ सुथरा और पवित्र जीवन। हालेलुया। पिता परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह, हम आपके पास पिता संपूर्ण हृदय के साथ आते हैं प्रभु, हमें शुद्ध कर, अपने लहू से धोकर पवित्र कर प्रभु। और प्रभु हमने जो कोई भी पाप गुनाह किया उन्हें क्षमा कर पिता यीशु राजा। हालेलुया। अपने आप को, अपने जीवन को, अपने प्राण, अपनी आत्मा, अपने शरीर को तेरे हाथों में सौंपते हैं प्रभु यीशु राजा। हालेलुया। रीबा लाबा सांडा राबा सिखेरी अंदला राबा। अनुग्रह कीजिए, कृपा कीजिए यीशु राजा। हालेलुया। जितने लोग भी ये प्रार्थना सुन रहे हैं उनके जीवन में अद्भुत और आश्चर्य कर्म हो पिता यीशु राजा। हालेलुया। यदि वो पाप में भी हो यीशु राजा, तो वो पिता पीछे लौट जाएँ, तेरी ओर आ जाएँ प्रभु यीशु राजा। हालेलुया। अपने पापों को मानकर पश्चाताप करे यीशु राजा, तुझसे क्षमा मांगे। हालेलुया। घुटना टिकाकर प्रार्थना करे प्रभु, और तू स्वर्ग से सुनकर उनको छुटकारा दे, चंगाई दे, सामर्थ्य पिता। जितने लोग इस प्रार्थना को सुन रहे पिता, उनके जीवन में आश्चर्य कर्म हो यीशु राजा। हालेलुया। रीबा लाबा सांडा राबा सिखरी आंदला राबा। चमत्कार हो पिता, चंगाई हो, छुटकारा हो यीशु के नाम से कहते हैं। हालेलुया। धन्यवाद पिता परमेश्वर, अनुग्रह करने के लिए, प्रार्थना सुनने के लिए, दया करने के लिए प्रभु। हारी नमदूरा बालाबा शेंडरी आंदला रबा। जितने लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं, आपके जीवन में प्रभु आश्चर्य कर्म करना चाहते हैं, आपको बचाना चाहते हैं, क्योंकि वो आपका पिता परमेश्वर है। वो नहीं चाहता कि आप नरक में जाए, वो चाहता है कि आप एक पवित्र जीवन बिताएँ। हालेलुया। पश्चाताप करिए, क्षमा मांगिए, आँसू बहा लीजिए, क्योंकि आज अनुग्रह का दिन है। ये दिन, ये वक्त निकल जाएगा और कल का वक्त कभी नहीं आएगा। हालेलुया। धन्यवाद करते हैं, हर एक बातों को आपके हाथों में सौंपते हैं पिता, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। आमीन, आमीन, आमीन।